नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। क्या जम्मू कश्मीर में वास्तव में मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है? क्या वहाँ के लोगों का टॉर्चर हो रहा है? आ, और कोई कहे तो बात शायद थोड़ी चल भी जाएगी। यदि पाकिस्तान ऐसा आरोप लगाता है तो कह सकता है क्योंकि उसके पेट में दर्द हो रहा है। आ, विदेशी यदि कहे तो भी बात हो सकती है क्योंकि वो जम्मू कश्मीर के बारे में, वास्तविक स्थिति के बारे में नहीं जान रहे हैं। लेकिन इस तरह के आरोप यदि विपक्ष या उससे जुड़े लोग लगाएं तो वास्तव में बात तो चर्चा की बनती है। छा-, जेएनयू छात्र संघ से जुड़ी रही Shehla Rashid की माने तो वाकई में ऐसा जम्मू कश्मीर में हो रहा है। Shehla Rashid कहती हैं कि वहाँ पे मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, लोगों का टॉर्चर हो रहा है, जो सिक्योरिटी फोर्सेज है वो लोगों के घर में घुस रही है, और इस तरह से उन्होंने एक के बाद एक कई ट्वीट दे मारे। उसका नतीजा ये हुआ कि उनके खिलाफ लोग खड़े हो गए। और फिर क्या हुआ है कि पहले तो आर्मी ने उनका जवाब दिया कि वास्तव में जम्मू कश्मीर की क्या स्थिति है और Shehla Rashid जो बोल रही हैं उसमें कितनी सच्चाई है। आ, कार्ड पे जा कर के आर्मी ने उसका जवाब दिया। और अब उसके बाद से जो बात हो रही है कि उन, उनके इस ट्वीट पे जो है, आ, एक वकील है आलोक श्रीवास्तव, उन्होंने जो है एक आपराधिक शिकायत दायर की है कि ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए, इनके खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज होना चाहिए, क्योंकि ये जम्मू कश्मीर के बारे में जो है वो उल्टी सीधी बातें कर रही हैं और वो चीज़ जो कि वास्तव में ज़मीन पे नहीं है उसको ये फैला रही हैं कि टॉर्चर हो रहा है, मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, सिक्योरिटी फोर्सेज लोगों के घर में घुस जा रही है, तरह तरह की बातें ये कर रही हैं। तो अब इसके बाद से जैसे ही उनके खिलाफ शिकायत दर्ज होती है, निश्चित रूप से आ, उनकी समस्याएं बढ़ने वाली है। तो लंदन में जो भारतीय पत्रकार हैं पूनम जोशी, उन्होंने उतनी भीड़ के सामने संघर्ष किया था और तिरंगे को जो है ले लिया था अपने हाथों में। उन्होंने अपना अनुभव शेयर किया था कि किस तरह से उन्होंने संघर्ष किया और जब ये सब कुछ हो रहा था तो वो अपने को रोक नहीं पाई थी, जबकि वो गई थी खबर को कवर करने के लिए। ठीक इसी तरह से सोल में भी इसी तरह का घटनाक्रम हुआ, जबकि पूर्व पत्रकार और अब बीजेपी के नेता शाजिया इल्मी के सामने उनके साथ और एक दो बीजेपी और संघ से जुड़े हुए लोग थे, किसी कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए गए थे। वहाँ पे भी सेम इसी तरह की घटना हो रही थी। तब वो जो है वहाँ पे भीड़ से, यानी कि जो पाकिस्तान समर्थक लोग थे, पाकिस्तानी लोग थे, उनसे भीड़ गई थी कि वो अपने देश का अपमान बर्दाश्त नहीं कर सकती। और इधर Shehla Rashid को ये दिख रहा है कि जम्मू कश्मीर में बहुत अत्याचार हो रहा है, मतलब मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। पीओके में क्या हो रहा है, गिलगित बाल्टिस्तान में क्या हो रहा है, हांगकांग में क्या हो रहा है, ये उनको दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन जम्मू कश्मीर में जबकि इस बात की सराहना हो रही है कि स्थिति को बहुत अच्छे तरीके से आर्म फोर्सेज ने और जो वहाँ की पुलिस है उसने हैंडल किया है और स्टेप बाय स्टेप वहाँ से कर्फ्यू जो है हटाया जा रहा है और उसकी चारों तरफ तारीफ़ हो रही है। इस बीच में उनको लग रहा है कि नहीं, वहाँ पे तो बहुत ज़्यादा मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। क्या वास्तव में ऐसा हो भी रहा है? हकीकत क्या है, ये तो हकीकत बाद में पता चलेगा। लेकिन फ़िलहाल वो अपने ऐसे ट्वीट को लेकर के, और चूँकि उन्होंने एक के बाद एक कई ट्वीट किए, इसलिए और इस बात की आशंका बढ़ जाती है कि वो किसी न किसी पूर्वाग्रह से ग्रसित होकर के कर रही हैं, क्योंकि उसके साथ ऐसा कोई उन्होंने एविडेंस अटैच नहीं किया था जिससे कि ये लगे कि वास्तव में ऐसा हो रहा है। तो अब ये देखते हैं कि आगे इस मामले में क्या एक्शन होता है, क्या आपराधिक मामला दर्ज करके कोई कार्रवाई होती है या इसी हाल पर उस उनके हाल पर छोड़ दिया जाता है, ये देखने वाली बात होगी। जो भी अपडेट होगा हम आपको अपडेट कराएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।